हेलो एवरीवन, आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी Stephen Spender की पोयम The Express. इस पोयम में पोएट ने ट्रेन की जर्नी के बारे में बताया है। ये पोयम मॉडर्न वर्ल्ड के बारे में है क्योंकि ट्रेन ये दिखाता है कि हमने टेक्नोलॉजी के मामले में कितनी डेवलपमेंट कर ली है। पोएट ने बताया है कि मॉडर्न ज़माने में नेचर और मशीन एक साथ रहते हैं। After the first powerful plain manifesto, plain मतलब सिंपल, मैनिफेस्टो मतलब अनाउंसमेंट। अपनी पहली पावरफुल सिंपल अनाउंसमेंट के बाद the black statement of pistons without more fuss. Piston train का वो पार्ट है जो हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदलता है। फस मतलब हलचल। ट्रेन का काला पिस्टन बिना ज़्यादा हलचल के, but gliding like a queen she leaves the station. Gliding मतलब फिसलना। फिसलते हुए एक रानी की तरह वो ट्रेन अपना स्टेशन छोड़ देती है, यानी वो ट्रेन अपनी सीटी बजाकर बिना ज़्यादा हलचल के फिसलते हुए अपना स्टेशन छोड़ देती है। Without bowing and without restrained unconcern. Bowing मतलब सर झुकाना, रेस्ट्रेंड मतलब इमोशन को कंट्रोल करना और अनकंसर्न मतलब निश्चिंत। बिना अपना सर झुकाए और एक कंट्रोल्ड वे में निश्चिंत होकर she passes the houses which humbly crowd outside. Humbly मतलब विनम्रता से। वो ट्रेन गुजरती है उन घरों से जो उस स्टेशन के बाहर भीड़ में विनम्रता से खड़े हैं। इन लाइंस में पोएट ने ट्रेन का रॉयल नेचर दिखाया है कि एक रानी की तरह वो ट्रेन बिना झुके उन घरों से आगे बढ़ती है जो उसके सामने विनम्रता से खड़े हैं। The gas works. Gas works मतलब गैस बनाने वाली फैक्ट्री जो कोयले को गैस में कन्वर्ट करती है। वो ट्रेन गैस की फैक्ट्री से पास होती है। And at last the heavy page of death printed by gravestones in the cemetery. Gravestone मतलब समाधि के ऊपर का पत्थर, सेमेट्री मतलब कब्रिस्तान। और आखिर में वो ट्रेन उस कब्रिस्तान से गुजरती है जहां बहुत ज़्यादा अमाउंट में डेथ प्रिंट की है समाधि के ऊपर के पत्थर में, यानी जिनकी डेथ हुई है उनका नाम और डेथ का साल उस ग्रेवस्टोन में प्रिंट किया जाता है। Beyond the town there lies the open country. Town मतलब छोटा शहर और कंट्री मतलब यहाँ है गांव। उस छोटे शहर के आगे एक खुला हुआ गांव है। Where gathering speed she acquires mystery. Gathering मतलब इकट्ठा करना, अक्वायर मतलब डेवलप करना, मिस्ट्री मतलब रहस्य। जहाँ वो अपनी स्पीड इकट्ठा करती है, यानी वो ट्रेन उस गांव में और ज़्यादा स्पीड से चलती है और अपने अंदर एक रहस्य बना देती है।
यानी जैसे वो ट्रेन अपनी स्पीड और तेज़ करती है, वैसे ही वो पोएट को और ज़्यादा रहस्यमय लगने लगती है। The luminous self possession of ships on ocean. Luminous मतलब चमकदार, सेल्फ पोजेशन मतलब खुद पर कंट्रोल होना। वो ट्रेन समुद्र पर एक जहाज़ की तरह दिखती है जो चमकदार है और उसका खुद पर कंट्रोल है। It is now she begins to sing, at first quite low then loud. और अब वो अपना गाना शुरू कर देती है, पहले थोड़ा धीमी आवाज़ में और फिर ज़ोर से। इन लाइन से पोएट बता रहे हैं कि शुरुआत में ट्रेन धीरे धीरे चलती है, पर फिर उसकी स्पीड तेज़ हो जाती है और वो आवाज़ करने लगती है। And at last with a jazzy madness the song of her whistle screaming. Screaming मतलब चिल्लाना। जैज़ एक टाइप का म्यूज़िक है, उस म्यूज़िक के पागलपन की तरह उस ट्रेन की सीटी का गाना ज़ोर से चिल्लाता है। At curves of deafening tunnels brakes innumerable bolts. Deafening मतलब बहुत तेज़ आवाज़, इन्यूमरेबल मतलब अनगिनत। ट्रेन की सीटी की आवाज़ आती है मोड़ पर, टनल्स में तेज़ आवाज़ आती है ट्रेन के ब्रेक की और उस ट्रेन में जो अनगिनत बोल्ट लगे हैं उनकी। ट्रेन में बोल्ट लगे होते हैं जो ट्रेन के जॉइंट को कनेक्ट करते हैं। And always light aerial underneath goes the elate metre of her wheels. Light मतलब हल्के, एरियल मतलब हवाई, अलेट मतलब खुश करना। वो ट्रेन इतनी भारी है और इतनी तेज़ चल रही है, फिर भी उस ट्रेन के नीचे उसके पहियों का खुश कर देने वाला मीटर जाता है जो हमेशा हल्का है और हवाई रहता है। Steaming through metal landscape on her lines. Steaming मतलब भाप छोड़ना। ट्रेन भाप से चलती है, इसीलिए लिखा है स्टीमिंग। मेटल लैंडस्केप का यहाँ मतलब है ट्रेन के लोहे की पटरी। अपनी लाइन में लोहे की पटरी में भाप छोड़ते हुए ट्रेन आगे जा रही है। She plunges new eras of wild happiness. Plunges मतलब प्रवेश करना, वाइल्ड का यहाँ मतलब है बहुत ज़्यादा, न्यू एरा मतलब नया युग। वो ट्रेन बहुत ज़्यादा खुशी के नए युग में प्रवेश करती है। Where speed throws up strange shape broad curves. वो ट्रेन खुशियों के एक नए युग में प्रवेश करती है जहाँ उस ट्रेन की स्पीड अजीब से शेप दिखाती है। क्योंकि ट्रेन बहुत फास्ट चलती है तो उसकी स्पीड की वजह से उस ट्रेन में बैठे लोगों को बाहर की चीज़ों के शेप अजीब से दिख रहे हैं, वैसे नहीं दिख रहे जैसे वो एक्चुअल में हैं। और वो ट्रेन चौड़े मोड़ ले रही है। And parallels clean like the steel of guns. Parallels का यहाँ मतलब है ट्रेन की पटरी जो एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। ट्रेन इतनी स्पीड चल रही है कि उन पैरेलल पटरियों को इतना ज़्यादा साफ़ कर रही है जितना बंदूक में इस्तेमाल किए जाने वाला स्टील साफ़ होता है। At last further than Edinburgh और रोम। और आखिर में वो ट्रेन एडिनबरा या रोम से भी आगे निकल जाती है। एडिनबरा और रोम ये दोनों ही सिटीज़ हैं। Beyond the crest of the world. Crest मतलब किसी पहाड़ का टॉप पार्ट।
इस लाइन में पोएट बढ़ा चढ़ाकर बता रहे हैं कि चलते चलते वो ट्रेन दुनिया के टॉप से भी आगे चली जाती है। She reaches night where only a low streamline brightness. Streamline मतलब जिस लाइन में लिक्विड बहता है। रात को वो ट्रेन वहाँ पहुँच जाती है जहाँ सिर्फ एक हल्की लाइन दिखती है रोशनी की। Of phosphorus on the tossing hill is white. Tossing मतलब उछलना। वो रोशनी है फॉस्फोरस की जो सफ़ेद कलर की है और उस पहाड़ में उछलती हुई दिखती है। फॉस्फोरस ट्रेन की पटरी में होता है, जिस पर ट्रेन चल रही है तो एक चिंगारी सी जल रही है। A like a comet through flame. Comet मतलब पूंछ वाला तारा। उस ट्रेन की रोशनी आग वाले एक तारे की तरह दिखती है। She moves entranced wrapped in her music. Entranced मतलब खुशी से भर जाना, रैप्ड मतलब लपेटना। वो ट्रेन चलती है खुशी से खुद को म्यूजिक में लपेट कर। No bird song no nor bough breaking with honey buds shall ever equal. Bough मतलब टहनी। ट्रेन की सीटी को पोएट ने म्यूजिक कहा है, जिस म्यूजिक को ना ही बर्ड का गाना और ना ही मधुमक्खियों के भार से टूटती टहनियाँ इक्वल कर पाएंगी। यानी ना ही बर्ड का म्यूजिक और ना ही मधुमक्खियों का म्यूजिक उस ट्रेन के म्यूजिक के समान है। यहाँ पोएट ने ट्रेन को नेचर से भी ज़्यादा ब्यूटीफाई करके दिखाया है। यहाँ पर ये पोएम एंड होती है। Thank you for watching.